लेकिन अगर ये पहल इस बार लड़की की तरफ से हो तो लड़का काफी जियादा हर्ट हो जाता है और ब्रेक अप के बाद वो कुछ चीजों को करने ट्राइ कर देता है या फिर शुरू कर देता है चलिया आज जानते हैं कि ब्रेक अप होने के बाद लड़का किस तरीके की प्रतिकिर्या करता है सबसे पहले वो लड़की को दोबारा से हासिल करने के बारे में जरूर सोचता है फिर चाहे गलती लड़की की हो या लड़की की हो वो सारी चीज़ों को बुलाकर बस उसे अपनी लाइफ में वापस लाना चाहता है फिर चाहे वो सही कांप करें या फिर गलत यसीलिए अगर किसी लड़के का ब्रेक अप होता है तो वो वापस उस लड़की के साथ बातें करने के बारे में या फिर उसके दोस्तों से बाचीत करके उसके बारे में जानने के बारे में जरूर सोचता है इसी के साथ साथ अगर वो इस चीज के अंदर नाकामियाब होता है और लड़की से बात नहीं कर पाता है और उसे अपनी लाइफ में वापस नहीं आसिल कर पाता है तो वो अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा समय बिताने लगता है पुराने दोस्तों से वापस से बात चीच शुलू कर देता है और ये वही दोस्त होते हैं जिन्हें उस लड़के ने अपनी गर्फिर्ट की वज़े से एक साइड कर रखा होता है उनसे वापस बात चीच करना, उनके साथ घूमने जाना, अपने आप पर ध्यान देना, व्यायाम करना, एक्सरसाइस करना, जिम में ज्यादा से ज्यादा समय बिताना और सोशल मीडिया पर ज्याद से ज्यादा समय बिता कर अपने आपको बिजी रखने में लड़के माहिर हो जाते हैं इसी के साथ-साथ ऐसा करने से उन्हें अपने दूप को छुपाने में भी काफी ज्यादा मदद निती है लेकिन जब कभी वो अकेली में बैठे होते हैं और उनका लाट टॉप और सोशेल मीडिया भी उनके साथ नहीं होती है तो अकसर उन्हें अपनी गलती का एहसास जरूर होता है क्योंकि एक रिश्टा जब तूटता है तो दोनों ही तरफ से गलितियां जरूर होती है हाँ ये जरूर हो सकता है कि एक इनसान ज़्यादा गलती करता हो और दूसरा कभ लेकिन फिर भी लड़के को अपनी गलतीयों का हैसास जरूर होता है और उसके बाल उसे अपनी गलतीयों पर पच्छतानी के अलावा कोई भी रास्ता निज़र नहीं आता तो दोस्तों ये है कुछ ऐसी चीज़े जो लड़के अपसर ब्रेक अप के बाद जरूर करते हैं मेरी ब्यूटी, हेल्थ और रिलेशन्शिप से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए